आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं आपके worksheet no 28 के बारे में। आज की तिथि क्या है, 1/11/2021, गणित विषय की और कक्षा 8 की। यहाँ पर आपको अपना नेम, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखा है। इस worksheet को चालू करने से पहले बता दूं कि लास्ट वीक के विनर का अनाउंसमेंट किया जा चुका है। अगर आप भी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हो और विन होना चाहते हो बहुत सारे प्राइसेस को, तो वीडियो को कर लो बेटा लाइक, चैनल को कर लो subscribe, और बहुत सारी जो है वीडियो को करने के बाद लाइक और चैनल को करने के बाद subscribe करिएगा, कमेंट जरूर बेटा, और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के बीच में इसके लिंक को शेयर करिएगा, जिससे आप क्या है वीकली कॉन्टेस्ट के विनर हो सको और आपको भी प्राइसेस मिल जाए। अगर आप क्या है बेटा राइटिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना चाहते हो, कमेंट में बताइएगा, हम आपको लिंक देंगे, वहाँ से आप ज्वाइन हो जाएंगे। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें बोला गया है सामान्य चतुर्भुज और आयत की परिमाप व क्षेत्रफल के बारे में जानेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। चतुर्भुज की आकृति को देखिए, एक चतुर्भुज की आकृति यहाँ पर दी गई है, उसे आपको देखना है। और ये ए बी सी डी इसका नाम दिया गया है। चतुर्भुज ए बी सी डी का परिमाप ज्ञात करने के लिए चारों भुजाओं का हम क्या करते हैं, योग करते हैं, यानी इसकी इसको जोड़ दो, इसको जोड़ दो, इसको जोड़ दो और इसको जोड़ दो, जो आंसर आएगा उसका परिमाप होगा। तो परिमाप जानने के लिए इस चतुर्भुज का क्या हो जाएगा, A B plus B C plus C D plus D A हो जाएगा। Three plus four plus three plus two कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 12। यही क्या हो जाएगा, इस चतुर्भुज का परिमाप हो जाएगा बेटा। ये कौन से चतुर्भुज का परिमाप है, तो याद रखिएगा हमेशा द्विविमीय, ठीक है, आकृति का जो परिमाप होगा उसकी भुजाओं का सम निकालने के लिए ऐसा हम करेंगे। आगे देखिए, चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए किसी दो विपरीत शीर्ष वाले को मिला दीजिए। ठीक है, दो विपरीत शीर्ष वालों को मिला दीजिए इस तरीके से। उसके बाद क्या करिए, दोनों दो त्रिभुज बन जाएंगे। ठीक है, इसमें एक बी बना दीजिए और एक क्या कर दीजिए, डी एफ बना दीजिए, जो एच वन हाइट हो जाएगी और एच टू हाइट हो जाएगी। ठीक है, और ये विकर्ण पर क्या होंगे, लंब होंगे। इसके बाद ए सी 6 सेंटीमीटर का होगा बेटा, जो ए और सी होगा वो कितना है, 6 सेंटीमीटर का है ये। ठीक है, ये लाइन 6 सेंटीमीटर की है। तो इसके बाद देखिए ए सी 6 सेंटीमीटर की है, बी हमारी 3 सेंटीमीटर की है और डी एफ हमारी 2 सेंटीमीटर की है। तो इसके क्षेत्रफल निकालेंगे तो ट्री-, जो ट्रायंगल होगा ए बी सी का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, plus A B A D C का क्षेत्रफल जोड़ देंगे इसमें। तो याद रखिएगा इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, इसका क्षेत्रफल हो जाएगा two L two A C into B, ठीक है, plus half of A C into D F हो जाएगा। यानी कि इनको हम अगर ए रखेंगे इसका क्षेत्रफल तो छः गुणे तीन या और इधर क्या हो जाएगा, छः जो गुणे दो, दोनों को अगर हम सॉल्व करेंगे नौ प्लस छः हो जाएगा, नौ प्लस छः पंद्रह सेंटीमीटर का स्क्वायर आ जाएगा। और यहाँ पर आप देखिए इसके एरिया का फॉर्मूला निकल कर आया कि one by two A C into H one into H plus H two. ठीक है, ये क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है इसका जो है मेथड होता है, ठीक है। तो इसको याद कर लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला क्या दिएगा हमसे। बोला गया एक ट्रायंगल है, ठीक है, एक आयत है। आयत कौन सा है, ई एफ जी एच है, जिसकी चौड़ाई क्या है, सॉरी लंबाई जो है आपकी ई है, ई एफ है और एच जी है, जो दोनों बराबर हैं। इसके बाद इसकी जो चौड़ाई है जो कि क्या है बेटा, ई एच है, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, एफ जी हो जाएगा। ये क्या है, दोनों आपस में बराबर हैं। इसका अगर परिमाप निकालना होगा तो परिमाप का फॉर्मूला क्या होता है, दो लंब प्लस चौड़ाई, तो दो तीन प्लस छः अगर हम कर देंगे अट्ठारह हो जाएगा इसका उत्तर। चलिए आगे देखते हैं, अगर इसके क्षेत्रफल की बात करें तो इसके क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई तीन होगी, चौड़ाई छः होगी, दोनों को गुणा कर देंगे अठारह सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। आओ करें में आपको जो आपकी जो नोटबुक है उसके एक पेज लीजिए और उसका शीर्ष का नामांकन कीजिए। सभी भुजाओं का परिमाप क्या है लिखिए। आपको क्या बोला गया है, उसके शीर्ष का नामांकन करना है। पहली चीज़, आप अगर अपना क्या है एक पेज लेंगे नोटबुक का, ठीक है, तो वो कुछ ऐसा दिखेगा। और इसकी आकृति कैसी होगी, तो ये आकृति में होगा बेटा, ये आकृति में होगा आयत। कैसा होगा ये, आयत होगा। इस आयत का अगर हम क्या करते हैं बेटा, इस आयत का, इस आयत को अगर हम नाम दें तो ये क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा बेटा, सी हो जाएगा, और इधर वाला हो जाएगा डी। और बेटा इसकी भुजाओं का अगर हम माप निकालें तो देखो जो मेरी नोटबुक है उसकी भुजा का माप क्या है, ये साठ सेंटीमीटर है, ये चालीस सेंटीमीटर है, ये भी साठ है, और ये भी क्या है बेटा, चालीस है। और आकार में कैसा है, आयत आकार का है, ठीक है। ये आप क्या कर लोगे, बना के इस तरीके से लिख दोगे और नीचे उसके लिख दोगे आयत। इस डायग्राम के ही नीचे आप क्या लिख दोगे, आयत लिख दोगे। ये उत्तर नंबर एक हो जाएगा आपका। चलिए अगला क्या है, देखो क्वेश्चन दिया गया है सी परिमाप, इस पेज के परिमाप और क्षेत्रफल को ज्ञात करिए। तो देखिए परिमाप बराबर क्या हो जाएगा इस पेज का, क्योंकि ये आयत के आकार का है तो परिमाप बराबर क्या हो जाएगा, टू एल प्लस बी, यानी टू एल प्लस बी यानी कि चालीस एल प्लस बी। तो बेटा एक बात याद रखना, मैंने आपको क्या बताया है, मैंने आपको बताया है ये वाला बीस सेंटीमीटर का होगा, ये साठ सेंटीमीटर लिखवाया है, ठीक है, और ये भी साठ है और ये क्या है, बीस है। तो जब ऐसा है तो हम क्या करेंगे, एल प्लस बी में देखो यहाँ पर जोड़ेंगे इसको, तो बेटा जैसे ही जोड़ेंगे हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा अस्सी, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा, एक सौ साठ सेंटीमीटर, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम दूसरा करें जिसमें हमें क्या निकालना है, क्षेत्रफल, तो लिखो क्षेत्रफल बराबर क्षेत्रफल बराबर अगर लिखोगे तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो, दो नहीं सॉरी, यहाँ हो जाएगा साठ प्लस साठ गुणे बीस अगर हम कर दें तो साठ गुणे बीस कितना होगा, हमारा हो जाएगा एक सौ बारह सौ सेंटीमीटर का स्क्वायर इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। इसे नोट डाउन कर लेना, ठीक है। आगे आपकी ये वाली कार्यपत्रिका क्या होती है, यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताइएगा, वीडियो लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों।